इस वक्त मैं हसदेव के इलाके में हूँ, जहाँ लगभग दो साल से एक आंदोलन चल रहा है और इसका कोई असर हो नहीं रहा है। असर इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि आवाज़ इतनी कम हो जा रही है कि सरकार के कान में जूं तक नहीं रेंगती।
आज खास के मुख्यमंत्री हमार आदिवासी मुख्यमंत्री है और हम आदिवासी हन।
हाँ, मुख्यमंत्री आदिवासी हैं। हम्म।
तब आदिवासी के नाते मुख्यमंत्री जो बनी से और बनाए हन वो नहीं समझ पाते हमार का कल्चर है।
हम्म।
अदानी वो अपना शासन को पकड़ लिया है और पुलिस प्रशासन सबको पकड़ के ही मतलब अपना मनमानी काम कर रहा है।
लोग का जो देवी देवता है, हमारा जो पुरखा को हम लोग अपने जगह पे गाड़ के रखे हैं, जिसको हम पूजते हैं, जिसका पूजा करते हैं। और जैसे जो बड़ा साल का पेड़ होता है उसको हम बड़ा देव के नाम से मानते हैं।
हाँ हाँ।
पटवारी, एसडीएम, कलेक्टर, आरआई, पटवारी ये सब मिल करके ही मतलब वो ज़मीन को दिया जाता है। और ये तो मतलब जो है वो खुदे लहरा लहरा के दलाल पकड़ के लहरा लहरा के मतलब ज़मीन वो लिया है अदानी।
अरे तो सरकार को तो थोड़ी कोई जेल भेजेगा, आप लोगों को जेल भेज देंगे।
हमन नहीं भागन वही ला भगाबो हमन। हम भागन नहीं। ये गाँव ले नहीं भागन हम। हाँ काट दे लेकिन फिर काटी ना तब हमन देखिए आप कैसे करबे दार। चाहे अपन ला ओला काटब चाहे हमला काटी ऐसे हमन कहब।
एक पोस्टर नज़र आ रहा होगा आपको, अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन जो शुरू हुआ है दो मार्च 2022 से और स्थान है हरिहरपुर, जिला सरगुजा। और इनके जो प्रमुख मुद्दे हैं, पहले उस मुद्दे को सुन लीजिए कि जल जंगल जमीन, जैव विविधता, जल स्रोत, वन प्राणियों के रहवास, आदिवासियों की आजीविका, संस्कृति, पर्यावरण की रक्षा के लिए संपूर्ण हसदेव अरण्य क्षेत्र को खनन मुक्त रखते हुए प्रस्तावित सभी कोयला खदानों को निरस्त किया जाए। साथ ही साथ परसा कोल ब्लॉक प्रभावित गांव साल्ही, हरिहरपुर और फतेहपुर की फर्जी ग्राम सभा प्रस्ताव की जांच और दोषियों पर कार्रवाई की जाए। कोल ब्लॉक के लिए दी गई सभी स्वीकृतियां निरस्त कर दी जाएं। हसदेव अरण्य सहित प्रदेश के संपूर्ण पांचवीं अनुसूचित क्षेत्रों में ग्राम सभा की सहमति के बिना किए गए भूमि अधिग्रहण को भी रद्द किया जाए और वन अधिकार कानून दो हज़ार छह के तहत सभी दावेदारों को उनकी पूर्ण काबिज जमीन के व्यक्ति व्यक्तिगत वनाधिकारों को मान्यता दी जाए। ये सारी बातें लिखी गई हैं एक पोस्टर में और नीचे लिखा गया है हसदेव अरण्य बचाओ संघर्ष समिति। Bastar talkies में हम बस्तर में रिपोर्ट करते हैं तो वहाँ इस तरह के मुद्दे अधिकतर आते रहते हैं कि जल जंगल जमीन की लड़ाई होती है और वन अधिकार का जो कानून है उसकी मांग को लेकर और साथ ही साथ फर्जी ग्राम सभा की बातें भी लगातार आती, आती जाती रहती हैं। लेकिन मुझे लगा कि ये समस्या केवल बस्तर की है। आपको जानते हुए काफ़ी आप काफ़ी चौंक जाएंगे कि ये समस्या केवल बस्तर की नहीं है, हर उस आदिवासी इलाके की है जिस इलाके पे ये अधिकार दिए गए हैं। इस वक्त मैं हसदेव के इलाके में हूँ, जहाँ लगभग दो साल से एक आंदोलन चल रहा है और इसका कोई असर हो नहीं रहा है। असर इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि आवाज़ इतनी कम हो जा रही है कि सरकार के कान में जूं तक नहीं रेंगती। बड़े-बड़े उद्योगपतियों की आवाज़ सरकार के कान में ज़्यादा तेज़ी से पहुंचती है और यही वजह है कि वो उनके प्रभाव में है और उनकी बातों पर ज़्यादा भरोसा करते हुए विकास के सड़क पर लगातार आगे बढ़ रहे हैं। तो उन मुट्ठी भर लोगों के आंदोलन को मैं सोचा दिखाने के लिए बस्तर से कुछ दूर चला जाए और यही वजह है कि आज मैं हसदेव के इलाके में एक बार फिर से पहुंचा हुआ हूं। कुछ लोग यहां पर दो साल से लगातार धरने पर बैठे हैं। क्यों बैठे हैं, क्या हो रहा है, क्या नहीं होना चाहिए इनके हिसाब से, सारे मुद्दों पर हम बातचीत करेंगे। नमस्कार, मैं विकास तिवारी हूँ, आप Bastar Talkies देख रहे हैं। तो हमारे साथ कुछ बुजुर्ग लोग हैं। एक दो अच्छी बात है कि कुछ युवा भी हैं। दुख की बात है कि संख्या कम है, लेकिन आवाज़ वही है जो दो साल से चल रही है। तो इनसे पूछते हैं कि क्यों बैठे हैं, क्या आंदोलन है और क्या चाहते हैं। दादा, क्या नाम हुआ आपका?
मोर नाम ठाकुर राम और के रहे, मैं ग्राम हरिहरपुर के रहूँ।
दादा, मैं देख रहा हूँ कि दो साल से आप लोग आंदोलन में बैठे हैं।
हाँ हाँ।
मतलब ऐसा क्या मांग लिए सरकार से जो सरकार दे नहीं पा रही है, या ऐसा सरकार कर क्या रही है जो रोकना नहीं चाहती, आप लोगों की आवाज़ सुन नहीं रही है?
तो सरकार जगह में यही कहा था ये हमार फर्जी ग्राम सभा करी से ओकर बर हम यहाँ यहाँ ये का कहते फतेहपुर ले पैदल मार्च करन रायपुर तक रायपुर तक गए रहे।
हम्म। रायपुर तक गए थे? हाँ।
तो वहाँ जाके हम राज्यपाल जग मिलेन मुख्यमंत्री जग मिलेन। राज्यपाल ह तो लिख भी रहीस हमर कलेक्टर ला कि ये फर्जी ग्राम सभा के ते जांच करके के, लेकिन ये कलेक्टर हर नहीं करी जांच।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हम कहते हैं कि हमार फर्जी ग्राम सभा ला तुम निरस्त कर दिया और हमारे परसा खदान ला निरस्त कर दिया, तो हम नहीं बैठन धरना में। लेकिन आज तक कोई स, स, सरकार नहीं सुनत है, ना कोई मंत्री नेता कोई हमार बात ला नहीं सुनत है।
हम्म। वो जो फर्जी ग्राम सभा है तो उसमें क्या साइन वाइन अंगूठा अंगूठा भी लगा होगा?
नहीं, हाँ लगी से फर्जी ग्राम स-, वो, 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 वो डेट में ग्राम सभा होइस एक से इक्कीस बिंदु तक, इक्कीस नंबर तक।
हम्म। हम्म।
वो नीचे जब ग्राम सभा हर खत्म हो गई तो ओकर नीचे अध्यक्ष सचिव जो मरते ते दस्तखत कर दिन, तो ओकरे नीचे में बाईस नंबर डाली से वही है फर्जी हुई से।
अच्छा, बाईस में क्या लिखा है?
वहाँ साफ साफ लिख दी से कि परसा कोल खदान खुले पर कोई आपत्ति नहीं है कह के।
अच्छा, जबकि इस मुद्दे पे बातचीत हुआ ही नहीं था।
हाँ, खदान के बारे में बातें नहीं करें दिन।
हम्म। और इक्कीस मुद्दे पे बातचीत में आप लोग की सहमति थी?
हाँ हाँ हाँ, रही सो सहमति हमारे।
क्या क्या मुद्दा था दादा इक्कीस?
वही मतलब व्यक्तिगत दावा फार्म नहीं भर रहे हैं तेकर तेकर बर सत्यापन बर कि ओमा रहीस कि आज तक सब जब सब जन फार्म भर धारा कि नहीं के कोई जानकारी बर रहीस।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
हो तो सब जन कहन कि हाँ भर धारे फार्म से।
अच्छा ठीक है। दादा आपका क्या नाम हुआ? थोड़ा सा सामने आ जाएं तो आपसे भी और बात, मैं आपके पास आ जाता हूँ। आपका क्या नाम हुआ?
मेरा नाम <clears throat> ठाकुर कुसरो है, ग्राम साल्ही के रहने वाला हूँ।
हम्म। हम्म। तो खुसरो दादा ये बताएं कि आप लोग लगभग दो साल हो गया आंदोलन में बैठे हैं, लेकिन सरकार सुन रही है कुछ? उनके दिमाग में जा रहा है आप लोग का बात, क्या लगता है?
सरकार कुछ बात नहीं सुन रहा है हम लोग का।
हम्म, क्योंकि अभी तो पेड़ भी काट डाले बहुत सारा।
उसका हाँ, पेड़ भी काट काटने जा रहा है।
हम्म।
ये अदानी का ही मतलब ये, ये चमचा है पुलिस वाले लोग।
हम्म। हम्म।
ये पुलिस वाले लोग जो है मतलब आकर के हम लोग को <clears throat> बिस्तर से नहीं उठ पाते हैं, तब से मतलब उठा करके ही ये ले जाता है और थाना पे जाकर बैठा देते हैं और हम लोग नहीं आ पाते हैं, इकट्ठा नहीं हो पाते हैं और जो है मतलब हर जगह बैरिकेड लगा देते हैं, कोई गांव के लोग भी नहीं आ पाते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये जो है मतलब ये अदानी <clears throat> वो अपना शासन को पकड़ लिया है और पुलिस प्रशासन सबको पकड़ के ही मतलब अपना मनमानी काम कर रहा है।
हम्म।
तो हम लोग का ये सिद्धांत है कि अब जो पेड़ काटे के तैयारी करेगा तो हम लोग भी तैयारी करेंगे अपना जल जंगल बचाने के लिए, जो जैसा भी हो।
हम्म।
इस बार जो है हम वो मार डाले या हम मार डालेंगे, लेकिन हम अपना जल जंगल के लिए क्यों ना हो हमारा जान चले जाए चाहे रहे, हम छोड़ेंगे नहीं।
नहीं तो आप लोग मार डालेंगे, आप लोग कानून थोड़ी हाथ में ले लेंगे, मतलब कानून तोड़ लेंगे आप लोग क्या?
वो ठीक है सर, जो मतलब आ, हम लोग जो अब जबकि सांस भर हम लड़ रहे हैं, अब अंतिम सांस से हम अब लड़ेंगे।
हम्म। हम्म।
हाँ।
अच्छा दिक्कत क्या है दादा? जैसे खदान खुदेगा तो कोयला होगा, कोयला निकलेगा, उससे विकास कार्य होगा, आप लोग को मुआवजा भी तो मिलेगा बोल रही है सरकार।
हम लोग मुआवजा नहीं लेंगे। हमारे दादा परदादा ने जो हमारा जल जंगल ज़मीन को रख दिया है, हम उसी में हम निर्धारित हैं।
हम्म। हम्म।
और जो है मतलब ये जो ज़मीन बेचे हुए हैं, वो खरीद बिक्री जो है मतलब वो जो दिए हैं वो खरीद बिक्री के नाम से मतलब वो लिए हैं, मुआवजा के दौर पे नहीं दिया गया है।
हम्म। हम्म। क्या मतलब?
मुआवजा के दौर पे मतलब ज़मीन नहीं दिया गया है।
हम्म। हम्म।
जो <clears throat> मुआवजा के दौर पे जो मतलब लेन देन जो करते हैं तो तहसीलदार, पटवारी, एसडीएम, कलेक्टर, आरआई, पटवारी, ये सब मिल करके ही मतलब वो ज़मीन को दिया जाता है।
हम्म। हम्म।
और ये तो मतलब जो है वो खुदे लहरा लहरा के दलाल पकड़ के लहरा लहरा के मतलब ज़मीन वो लिया है अदानी।
हम्म।
एग्री बिना एग्रीमेंट करके ही।
नहीं, एग्रीमेंट करा के भी मुआवजा दे रहे हैं। मतलब जो कागज़ होता है, जैसे सरकार का एक वो होता है, जैसे अगर कुछ चीज़ खदान में लेना रहता है तो सरकार बाकायदे ग्राम पंचायत में नोटिस भेजता है कि आपका ज़मीन का इतना इतना रकबा है, इतना इतना चेक है, बाकायदे सरकार के माध्यम से वो होके आता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो ऐसे नहीं है यहाँ। जो कंपनी के जो दलाल हैं ना, वो जैसे ये किसान हैं तो इनको पकड़ के ले जाएँगे और ले जाके कोर्ट में ना इनको एग्रीमेंट में साइन कराया जाएगा और उसको चेक दिया जाएगा।
तो ये दलाल क्या बाहर से आए हैं कि यहीं के लोग?
नहीं जैसे हाँ, जैसे बाहर से नहीं है, जो गाँव के कुछ जो लोग हैं और जिस जिसको कंपनी ने दस दस हज़ार दे करके उनको अपने काम पे रखा है, नौकरी के एवज़ में उनको दस हज़ार देता है और वही काम कराता है।
अच्छा, मतलब महीना दस हजार रुपया दिया जा रहा है और कमीशन भी देते होंगे बाद में, एक एक किसान लाने से।
हाँ हाँ, उनको वही काम कराते हैं। हाँ, कमीशन भी देते हैं। हाँ हाँ हाँ, तो ऐसे करके उनको लगा दिया गया है।
अच्छा। हम्म।
तो वैसे करके कुछ लोगों को तो बहलाए फुसलाए और अभी तक तो जितना हुआ हो गया, अब ऐसा कुछ नहीं है।
लेकिन अभी ये जो तीस हजार पेड़ लगभग काटे हैं, आलोक शुक्ला जी बता रहे थे, उनके पास आंकड़ा है, उसमें भी बड़े पेड़, छोटे पेड़ का तो हिसाब ही किताब नहीं।
हाँ। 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 हिसाब नहीं है।
तो वो उनको जब इच्छा होगा तब आके ऐसे काट लेंगे, जब उनको इच्छा होगा। अभी मैं सुन रहा हूँ ये जो क्या नाम है इस गांव का, हरिहरपुर, इसके पहले जिस गांव में गया हुआ था और राजा
हरिहरपुर।
घाट
हाँ, घाट बर्रा।
घाट बर्रा, घाट बर्रा गांव भी विस्थापित होगा।
हाँ।
तो जिस दिन उनको आवश्यकता होगी वो उस गांव को खाली करवा लेंगे ऐसे पुलिस बल लगा के। तो ऐसे धरना में बैठे रहेंगे तो कब मतलब इसका सफल होगा नहीं होगा धरना में जाना?
अब देखिए, अब मान लीजिए हम एक कानून का पालन करने वाले व्यक्ति हैं।
हम्म।
अब दस साल से इस चीज़ को हम लड़ रहे हैं, कानूनी लड़ाई लड़ रहे हैं।
हम्म। हम्म।
सरकार बार बार बोलती है कि कानून को हाथ में ना ले।
हम्म।
अब कानून का उल्लंघन तो खुद ही कर रहे हैं भाई। अगर किसी को जबरन बांध दिया जाए और उसका सामान को छीन लिया जाए तो बेचारा क्या कर पाएगा, कुछ नहीं कर पाएगा।
हम्म।
और सरकार एक तरफ बोलती है कि कानून को हाथ में मत लो, कानूनी प्रक्रिया से लड़ो, धरना जुलूस पैदल यात्रा करो, सब करो।
हम्म।
तो हम कानून के हिसाब से तो बढ़ के बैठ के लड़ रहे हैं।
हम्म।
दो सौ दिन से तो धरने पे बैठे हैं।
हाँ, लोकतंत्र के हिसाब से।
हाँ, लोकतंत्र के हिसाब से, और लोकतंत्र मान ही नहीं रही है सरकार।
हम्म। हम्म। अच्छा, अभी अभी ये बोल रहे हैं कि सरकार बदल गई तो बोलते हैं कि कांग्रेस का किया धरा है, टीएस बाबा बोलते हैं पहली गोली मैं खाऊंगा। ये दोनों में गलत कौन है, आप लोगों को क्या लगता है? टीएस बाबा गलत हैं कि भाजपा वाले गलत हैं?
अब इसमें देखिए, ये लोग एक राजनीति का मतलब क्या बोलते हैं, दर्पण है। जो जिधर लोग दिखते हैं ना, वही अपना वो दिखाते हैं।
हम्म। हम्म।
और इनका दोनों का मंशा है कि वो भाई अगर ऐसा था तो भाई वो भी तो बीजेपी वाले उस समय जिस समय कांग्रेस की सरकार थी वो भी आंदोलन कर रही थी।
हाँ, तब वो आंदोलन कर रहे थे।
हाँ, और अभी जब का बीजेपी का सरकार आया है तो कांग्रेस वाले।
हम्म, तो दीपक बैज भी आए थे यहाँ पे।
हाँ हाँ, दीपक बैज भी आए थे।
हम्म।
तो ये लोग ना अपने शासन सत्ता मतलब लोगों को चूतिया बनाने के लिए ये सब बोलते हैं और मन इनका जो करने का रहता है वो अलग रहता है।
हम्म। हम्म।
जो अंदर से ये लोग कुछ अलग करते हैं और बाहर से लोगों को कुछ अलग सुनाते हैं।
भाई जब ऐसा था तो कांग्रेस आज तो शासन सत्ता में नहीं था ना, जब पेड़ कट रहा था तो हम लोग को जब पुलिस वाले गांव-गांव में प्रताड़ित कर रहे थे, परेशानी झलवा रहे थे, तो आके बोलना चाहिए था उनको।
हम्म। तब तो नहीं बोले कोई।
हाँ हाँ, तब तो कोई नहीं बोले।
हम्म।
और जब हम ध- एक बैठक करके करते रहते हैं वोट को लेकर के, तो फिर आ जाते हैं कि हम आपके साथ हैं, हम आपके साथ गोली खाने के लिए तैयार हैं।
हम्म।
तो भाई जिस समय गोली चलने का नौबत आता है उस समय क्यों नहीं आते हैं?
तब क्यों नहीं आते?
हाँ, तो ये इनका तो ये राजनीति है, वो अपना अ, शासन सत्ता के लिए वैसे लोगों को चुतिया बनाने के लिए करते हैं।
हम्म। अच्छा, राजनीतिक भी गजब चूतिया बनाते हैं और उनका आप जवाब भी नहीं दे सकते। हमारी लोकतंत्र की व्यवस्था ऐसी है। अब टीएस बाबा बोले कि भाई पेड़ कटेगा और गोली चलेगी तो पहली गोली मैं खाऊंगा। अब यहाँ की जनता ने अगर जवाब दिया भी, नब्बे चौरानवे वोट से हरा भी दिए, तो क्या हुआ?
हाँ।
जो दूसरे जीत के आए वो भी इनके साथ खड़े नहीं हुए। हैं?
नहीं, नहीं, नहीं हो रहे हैं, नहीं हो रहे।
वो भी खड़े नहीं हुए। तो मतलब सत्ता में कोई भी रहे और हर कोई ताकतवर के साथ खड़ा हो जाता है।
हाँ हाँ हाँ, यही है, ताकतवर के साथ खड़ा हो जाता है। राहुल गांधी भी उस उस बार हम लोग ग्राम सभा सम्मेलन में बुलाए थे, तो पहली बार भी तो कांग्रेस की सरकार बोला था कि हमारा सरकार अगर छत्तीसगढ़ में आता है तो हसदेव का खदान जीतते हैं सबको हम निरस्त कर देंगे, आदिवासियों को कोई प्रकार की परेशानी नहीं होगा, विस्थापन नहीं होना पड़ेगा।
हम्म हम्म। हम्म।
पाँच साल तो देखे, ज़बरदस्ती उनके शासन में भी तो पुलिस लगा के कटवाए ना जंगल।
कटवाए थे।
हाँ, और इनके शासन में भी तो हम हम
उस समय तीन सौ पेड़ कटा था उस समय जब मैं आया था।
हाँ, तीन सौ पेड़ कटा था, रात को कटा था।
हाँ, ये आए तो तीस हजार काट दिए तीन दिन में।
और हाँ, ये आए तो तीस हज़ार काट दिए। हाँ।
तो अच्छा, ये पूछ रहा था कि अगर खदान खोद दिया जाएगा तो आप लोगों को लाभ नहीं मिलेगा क्या?
हाँ।
मुआवजा मिलेगा बढ़िया गाड़ी वाड़ी।
अब अब नहीं, अब देखिए,
अब मैं देख रहा था बहुत सारे स्कॉर्पियो खड़ा था, पता चला सब मुआवजा की राशि से मिला हुआ है।
अब अब लाभ तो अब लाभ क्या मिलेगा? जैसे मान लीजिए हमारा सारी चीज़ ख़त्म हो जाएगा उसमें, जो हम लोग का जो देवी देवता है, हमारा जो पुरखा को हम लोग अपने जगह पे गाड़ के रखे हैं, जिसको हम पूजते हैं, जिसका पूजा करते हैं, और जैसे जो बड़ा साल का पेड़ होता है उसको हम बड़ा देव के नाम से मानते हैं, उस हाँ, अलग अलग देव को बसा के रखे हैं, तो हमारा तो सारी चीज़ ख़त्म हो जाएगा।
हम्म। हम्म। हाँ हाँ, अलग अलग पेड़ में अलग अलग देवता है। हम्म।
तो हमको अब सरकार अगर करोड़ रुपए पैसा भी दे देगा तो क्या मतलब है?
ठीक बात, संस्कृति खत्म हो जाएगी, पहचान खत्म हो जाएगी।
हाँ, संस्कृति ख़त्म, हाँ, हमारा हमारा पहचान, हमारा सब सारी चीज़ ख़त्म हो जाएगा तो क्या मतलब है? पैसा, अगर पैसा से ही सब चीज़ है तो लोग जो अडानी अंबानी है उनको तो मतलब लोगों का ज़रूरत नहीं पड़ता होगा अपना, अब वो भी तो एक इंसान है तो कोई भी ना कोई देवता को तो पूजते होंगे।
हम्म। ठीक बात, हाँ, किसी न किसी, अभी तो खैर देश में राम राज चल रहा है, राम को सब पूज रहे हैं और भाजपा के लोग ज़्यादा पूज रहे हैं, उनके राम ज़्यादा है।
हाँ हाँ। हाँ, राम। हाँ हाँ।
दादा क्या नाम है आपका?
जी मोर नाम <clears throat> आनंद राम कुसरो, ग्राम साली से हूँ।
आनंद दादा, ये बताओ कि इतना आंदोलन चल रहा है और सरकार नहीं मानेगी तो क्या करोगे आगे फिर?
तो का करेंगे अब सरकार को तो हम समझा रहे हैं, सरकार समझते नहीं है।
हम्म, और सरकार आप लोग को समझा रही है कि दे दो जमीन। हम्म।
तो तो अब जब जैसे पहले कांग्रेस का सरकार है छत्तीसगढ़ में, अब आज बीजेपी की सरकार हो गई, आज खास के मुख्यमंत्री हमार आदिवासी मुख्यमंत्री है।
हम्म। हम्म। हाँ, मुख्यमंत्री आदिवासी।
और हम आदिवासी हन।
हम्म।
तब आदिवासी के नाते मुख्यमंत्री जो बनी से और बनाए हन, वो नहीं समझ पाते हमार का कल्चर है, हमार का है आदिवासी का अस्तित्व, इसको वो नहीं समझ रहा है।
हम्म। हम्म।
तब समझने वाला व्यक्ति कौन है अब?
ठीक बात।
हमर बरी जब हमरे आदिवासी ला हम मने मुख्यमंत्री बनाए देहन, लेकिन हमर दुख ला नहीं समझ पात है, तो बहुत दुख के बात है।
हम्म। हम्म। बस्तर अभी आए थे आदि आपके आदिवासी मुख्यमंत्री, उनसे पूछे थे कि आदिवासी नाराज हैं, तो बोले कोई आदिवासी नाराज नहीं है, सब खुश हैं।
जब खुश रहते तो हम काहे यहाँ बैठ रहते और रोज चिल्लावत हन, कई मीडिया में हम बतावत हन, हर चीज़ बतावत हन, और इतना हमार पुलिस फोर्स लगे कि हमार पेड़ ला काटत है, और जब खुश हन तो काहे पुलिस फोर्स आते हमन जाके पेड़ रोके बर हमन उतरत हन, और खुश हन तो काबर तक पुलिस फोर्स भेज के कटुआ थे, वो तो ऐसने काट लेती।
हाँ। हम्म। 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 ठीक बात।
हो।
तो आगे कैसे करेंगे दादा?
तो अब करेंगे भाई हम लोग का अब सारा संपत्ति खेत बारी डोरी महुआ सारा चीज हमार जंगल नष्ट करे करते हमार नदी नाला, तो तो हम लड़बेच करबो लड़बो।
हम्म।
और जब सरकार नहीं मानही तो हमन अब यही कहथन पूरा हमन छत्तीसगढ़ ले पूरा भारत ले सभी ला हम संगठन करत हन कि हमला सब साथ दिया और हम सब जन अच्छा बढ़िया गुटिंग बना के रणनीति बना के हम हाईवा नेशनल रोड में हम सब तेमे कि वो पाँचों दस लाख के संख्या हमार करके तब सरकार सुनी कहीं कर लागत है हमला।
हम्म। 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 हम्म।
और एक का हमला करना पड़ी हमार गोरू बछरू छेरी जो कुछ है हमार जो खाना पीना बोरा बिस्तर हमार जो सूत ते बिस्तर सब ले करके हम रोड में बिछाए देबो और वहीं हमन
वहाँ धरना करो।
हाँ वहाँ धरना करो, भले ऊपर हमारे ऊपर वो गाड़ी चाहे तब वो अच्छा है।
हम्म।
अब हमार बातें नहीं सुनते तो हम वही पाए तो दिखत है।
हम्म।
और सरकार जब हमन मान के चला ओकर जब पुलिस फोर्स है बंदूक है हमार तो, तो जात है नहीं, हम संवैधानिक लड़ाई लड़त हन।
हम्म।
हम माने सरकार जब हमार आवाज़ ला सुने और हमार दुख ला जाने कह के हमन माने ठना बैठे हन। और हम सरकार जब संदेश भेजल कि सरकार झेड़ रहते सरकार हम ही खुद वोट दे के बने के भेजन, लेकिन हम आज तक हमन ला मने परेशानी ते करत हस, तो हम वही कांग्रेस से परेशानी करी तो हम बदल देन भाजपा ला, भाजपा आज वही काम करत है।
हम्म। हम्म। हम्म।
पाँच साल भर है, पाँच साल में एक कुर्सी उखाड़ के फेंकबो।
लेकिन पाँच साल में तो पूरा पेड़ उखाड़ के फेंक देगी लग रहा है भाजपा।
हाँ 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 तो अब उखाड़त तो है, लेकिन पाँच साल में हम उखाड़ के फेंक दो अगर नहीं समझ तो।
हम्म। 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 बस्तर में आदिवासी आंदोलन में बैठते हैं तो बोलते हैं नक्सली है इनके पीछे, आपके पीछे तो नक्सली भी नहीं है, उसके बाद भी आपकी बात नहीं सुन रहे हैं।
कोई नक्सली नहीं, नहीं सुन रही।
गृह मंत्री बोलते हैं वहाँ कि मैं वीडियो कॉल से बात करने को तैयार हूँ नक्सलियों से, और आप लोग बिना हथियार बैठे हो तो कोई बात नहीं कर रहा है।
तो कोई आज तक भाजपा के नेता जब से जीत गई तब से इतना हम चिल्लावत हन पेड़ काटत, लेकिन हमार ए राजेश अग्रवाल विधायक एक दिन हमार तो पूछे तक नहीं से ना कहीं जाओ।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ आखिर तो आखिर खुद हमार विधायक है, हमन खुद ऐसा वोट दे के खुद ओला हम बनाए हन, ओला तो आना चाहिए।
हम्म। हम्म।
आए के भाई ठीक है, अब ओकर रोड तो मने मुख्यमंत्री है लेकिन अपन तक कुछ तो हमारे संबोधित करतीस आती तो हमारे कुछ तो ला के हमारे विधायक हमारे संग में खड़ा है लेकिन वो भी नहीं आवत है।
ठीक बात। हम्म।
और जले लखनपुर ज़्यादा दूर नहीं है,
हाँ हाँ।
हम्म।
ये जले मुझे लगे तीस चालीस किलोमीटर है।
अरे आना हो तो मैं बस्तर से आ गया, तीस किलोमीटर क्या कहीं से भी आ सकते हैं। दादा लोग हैं, कुछ अम्मा लोग भी बैठे हैं, उनसे भी बातचीत करते हैं थोड़ा सा। क्या इन लोग भी बैठे हैं बहुत दिन से। और अम्मा क्या नाम है आपका?
मोर नाम सनपतिया।
सनपतिया।
हम्म।
तो अम्मा दो साल से बैठ रहे हो आप लोग धरना में, दादा लोग बता रहे हैं कि आगे और लड़ाई लड़ेंगे, कैसे लड़ेंगे?
हाँ तो हम लड़बो।
हाँ लड़बो जीतबो।
हाँ जीतबो लड़बो लड़बो और जीतबो।
हाँ मरबो। हाँ।
तो हम हमारे जगह जमीन ला हमन नहीं छोड़न।
हम्म।
जब जब नियम एकर ईसन नहीं करही तब तब हमन नहीं छोड़न लड़ाई ला और लड़ते
हम्म। पुलिस डंडा मार के भगाई तो फिर?
हमन नहीं भागन वही ला भगाबो हमन।
हम्म कैसे?
हम भागन नहीं ये गांव ले नहीं भागन हम।
हाँ। हम्म जंगल इतना मोह?
हाँ जंगलों ला काटी ताले नहीं भागन हमन न काटे नहीं देन।
हाँ।
यथा हाँ हाँ काट दे लेकिन फिर काटी ना तब हमन देखिए आप कैसे करबे दार।
अभी तो काट दी लेकिन तीस हजार। हम्म। हम्म।
चाहे अपन ला ओला काटब चाहे हमला काटी ऐसे हमन कहत हन।
हम्म। हम्म। तो अभी तीस हजार पेड़ काटे तब तो कुछ नहीं किया अम्मा, लेकिन
तो वही तो पुलिस फोर्स वाला लाइन लाइन के घर घर धरी लाइन लाइन के ठेल दई तो कहाँ जगह वो
तो फिर काटना होगा, फिर पुलिस फोर्स आ जाएगी।
ये धार पुलिसो आही ताले नहीं डराथन पुलिस मला।
हम्म।
हमू मन धार पुलिस मला काटबो सारे के।
हम्म।
हूँ मन तो नौकरी करत हे अब जेल भेजी तो जाबो जेल कहत हन हमन लेकिन नहीं डराथन हमन जेल जाए ली।
फिर जेल भेज देगी। हम्म। हम्म। इतना क्या प्रेम है जंगल से? क्या मिलता है जंगल से?
हाँ प्रेम है हमार जंगल से।
क्या मिलता है जंगल से अम्मा?
सब जात मिलत है जंगल से जड़ी बूटी सब मिलत है और पान टोरत हन तेंदू पान और महुआ बीनत हन डोरी बीनत हन सब जात है हमर जंगल में।
क्या क्या? हम्म। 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 हम्म।
इतना प्रेम है हमर जंगल के।
तो सरकार इतना लाखों रुपया मुआवजा देगी बोल रही है,
नहीं लेन हमन लाख रुपया ना ओकर पैसा नहीं लेन हम।
क्यों? हम्म नौकरी देगी।
पैसा तो हमार आजाद पैसा मिलत है।
हम्म।
पान टोरथन त पाथन हमन पैसा ओमे एक लाख पैसा कमाथन।
हम्म। हम्म। एक लाख रुपया मिलता है?
पा हाँ सक देथन हमन कमाए ले।
अच्छा। हम्म।
डोरी महुआ बीनथन तेमे सकथन।
हम्म।
दुई लाख दैसने हमन सक देथन कमाए ले। का करबो ओकर पैसा ला हमन नहीं लेन पैसा।
हम्म। हम्म। तो लाखों करोड़ों रुपया देगी ना।
नहीं नहीं लेन हम लेबे नहीं कर।
हाँ।
जब हमर दादी पुरखा राखी से ना ये जगह जमीन ला बेगारी करके तिसने हमू बेगारी कर और राखब और छोड़न नहीं हमन।
हम्म। हम्म।
भलो ओकर जान जाए चाहे हमर जान जाए लेकिन छोड़न नहीं।
नहीं छोड़ेंगे पक्का?
हम्म पक्का।
ठीक है। अम्मा आपका क्या नाम हुआ? मत बोल रही है कि जेल जाएंगी लेकिन नहीं छोड़ेंगे बोल के, क्या नाम है आपका?
बसंती
तो आप कौन से गांव से अम्मा?
सालही।
साली से। तो इधर से तो आप लोग बोल रहे हो नहीं छोड़ोगे, लेकिन वो धीरे धीरे पेड़ काटते ही आ रहे हैं।
तो धीरे धीरे काटही तो हमू मन ला मारब।
<laughs> अरे तो लेकिन जेल भेज देंगे ना अम्मा। हाँ आप लोग मारोगे तो।
तो जेल ला थोड़े डराथन हमू।
हम्म।
हमरे
हमरे बर तो बनिस हे जेल कि काकर बर बनी हव हमरे बर बनिस हे तद लेजथे लेज लेज बैठारथे।
अच्छा, जेल आप ही लोग के लिए बना है। हम्म। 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 तो ये खदान खुदेगा, लाखों रुपया मिलेगा, नौकरी आपके बच्चे लोग को मिलेगा, उससे फायदा नहीं है?
नहीं हमला नहीं है फायदा हमला खेती बाड़ी से फायदा है।
हाँ। आपका लड़का है, क्या करता है?
हाँ। कहीं नहीं करत है वो बनी भूती खेती बाड़ी करथे।
हाँ, पढ़ाई वढ़ाई किया है?
करिस हे।
तो उसको नौकरी नहीं मिला?
नौकरी ला का करबो नौकरी में तो चौकरी मिलथे।
हाँ, चौकरी में?
हव।
अच्छा। तो
और खेत ला कमाही धान बुनही तो ओमे बढ़िया ले ठस के बैठ के भाते भात खाही।
हम्म। खेती बाड़ी में।
खेती बाड़ी में।
हम्म। लेकिन माँ दो साल से आप लोग बैठे हो धरना में, कुछ हो तो नहीं रहा। पेड़ जब काट रहे हैं काट ले रहे हैं,
तो काटिन तवला देवे वही तो पुलिस फोर्स लगा के काटिन है।
आगे भी और काट लेंगे। हम्म। सरकार साथ नहीं दे रही ना अम्मा आप लोगों का।
तो सरकार तो नहीं देहत है साथ हमला।
हम्म। आप लोग तो वोट दी थी अम्मा इस बार?
हाँ।
आ, आप वोट देने गई थी क्या?
हाँ जरन वोट दे ले देहन वोट।
किसको दी?
वही अभी बनी से ते सरकार ला देहन भाजपा ला।
अच्छा, भाजपा। क्या सोच के दी थी भाजपा को?
तो हमर जगह जमीन ला बचाही कह के देहन ओला वोट।
हाँ, तो तो और ज्यादा पेड़ काट गया।
और कटुआथे पेड़ जैसे वो हाँ तो गलती तो होई तो अब देखत दोहन गलती करत है तेला।
हाँ, गलती हो गया क्या वोट देके? हाँ। हाँ।
अब यही तो गलती करत है। अब वो सरकार रही तब वो पेड़ काटी, ये सरकार ऐसे तब यही पेड़ काटत है।
हम्म। तो अगली बार किसको चुनेंगे फिर?
अब देखा कौन ला चुनबो तेला, जेला मन करबो तेला चुनब।
हम्म। ये पाँच साल में तो सत्यानाश कर दिया।
हमर जगह हमर जगह जमीन ला बचाही तेही ला हमन चुनब।
पाँच साल में कुछ बचेगा अम्मा?
हाँ बाची बचाबो तो कैसे नहीं बाची।
हाँ, ये तीन दिन में तीस हजार पेड़ काट डाल रहे हैं, पाँच साल में तो और पूरा खत्म कर देंगे।
अब कहा दोहन ता हमर ये काठी तो हमू मन ये धार हाथ में कानून धेल लिया हाथ में कथे, लेकिन ये धार हाथ में कानून लेबो हमन।
अच्छा, हाथ में कानून उठा लोगे, कानून तोड़ोगे मतलब, लेकिन गलत है ये।
हम्म। हाँ पक्का, हाँ पक्का करबो धार। गलत हाँ गलत करत है तब ये धार पक्का।
हम्म, हम्म। नहीं, आप लोग भी गलत करोगे, कानून तोड़ोगे तो।
हाँ गलत करबो ये धार अपन अपन दो बारंबार गलत गलत करत है तो हमन गलत कर ले डराबो, हमन नहीं डराने धार।
हम्म।
जैसे
अरे तो सरकार को तो थोड़ी कोई जेल भेजेगा, आप लोगों को जेल भेज देंगे।
जेल जाए ले नहीं डरान कहतन ता नहीं डरान हम एते जाए नहीं धार।
हाँ।
अब पुलिस रहे चाहे पस कोनो रहे अब ये धार हम कह हाँ ये धार लड़ेंगे हमन।
हम्म। लेकिन इस बार लड़ेंगे। ठीक है, तो अम्मा लड़ोगे इस बार आप लोग? कैसे अम्मा, कुछ बोल नहीं रही हो? इस बार लड़ोगे?
हाँ लड़बो डबल लड़बो हम।
डबल लड़बो।
हाँ।
ठीक है, तो ये हरिहरपुर में बैठे लोग हैं धरने पर।
हमन लड़ाई ला नहीं डरान।
और कौन ये अम्मा ये बोल नहीं रही हैं? कैसे अम्मा आप बोल नहीं रही हो? आप क्या हो गया?
नहीं नहीं।
क्या हुआ आपको?
चालो गोठिया।
हाँ? क्या?
अपन हक ला का।
लो मैं बताओ, क्या नाम है आपका?
गोठिया में मोला सर्दी।
अच्छा, सर्दी हो गया, ठंड बढ़ गई है तो अम्मा को आंदोलन करते करते सर्दी हो गई। खैर, हरिहरपुर में आंदोलन में लोग बैठे हैं और मैं इनसे बात करने आया हुआ था। आ, अम्मा बहुत नाराज़ हैं, सरकार पे नाराज़, मेरे ऊपर नाराज़ नहीं। मैं उनको बहुत उकसाने की कोशिश कर रहा था कि वो आ, कैसे अगर खदान खुद जाएगा तो उनको फ़ायदा मिल सकता है, जो सरकार बोलती है। मैं सरकार का पीआर नहीं कर रहा हूँ, बता रहा हूँ कि सरकार ये बोलती है, लेकिन अम्मा उस बात को मानने को नहीं है तैयार, क्योंकि उनको लगता है करोड़ों रुपए व्यर्थ हैं जब तक उनकी जल जंगल ज़मीन उनके पास नहीं है। क्या बोल रहे थे भैया? हाँ बताओ तो फिर आखिरी बात ख़त्म करें हम। हाँ।
ये बोल रहा था कि जैसे ये जंगल है, हम लोग का तो घर ही उजड़ेगा, लेकिन जिस दिन इस जंगल ख़त्म हो जाएगा तो जो अंबिकापुर में और रायपुर शहर में जो शुद्ध हवा ले पा रहे हैं उनका भी जीना मुश्किल हो जाएगा।
हम्म। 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 कौन बताया आपको रायपुर वाले शुद्ध हवा लेते हैं?
अब रायपुर वाले शुद्ध हवा नहीं लेते हैं,
ना, वो एसी की हवा लेते हैं, कोयला से मिलता है एसी।
जब अब कोयला से हम लोग को तो नहीं मिलता है, हम लोग को तो पेड़ पौधा से हवा मिलता है।
हाँ, तो आप लोगों को पता नहीं है, पेड़ कटेगा, खदान खोदा जाएगा, फिर उसके बाद कोयला निकाला जाएगा, उस कोयला से बिजली बनेगी, उससे एसी चलेगा, उससे ठंडा हवा मिलेगा, तो पेड़ का जरूरत नहीं पड़ेगा।
नहीं ठीक है, वो बात ठीक है, लेकिन जिस दिन कोयला ख़त्म हो जाएगा, अब हसदेव जंगल में लगभग लगभग ज़्यादा से ज़्यादा पचास से सौ साल तक चलेगा कोयला।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसके बाद फिर तो उधर उनका आने वाला पीढ़ी तो हवा और पानी का ज़रूरत नहीं पड़ेगा ऐसे में।
हम्म हम्म तब जरूरत नहीं पड़ेगा, वो कुछ जुगाड़ बना लेंगे लोग, बड़े लोग हैं।
हाँ, मेरे को तो नहीं लगता ऐसा, ऐसा नहीं लगता कि
अपना देखो आप लोग, ब, ब, बड़े लोग बड़े लोग हवा पानी सब खरीद के खाते पीते हैं। आप लोग हैंडपंप से पानी पीते हो, नदी से पीते हो ना।
हाँ।
बड़े लोग बिसलेरी का पानी पीते हैं खरीद के, उनको ज़रूरत नहीं है, वो लोग हवा भी खरीद लेंगे, आज पानी खरीद रहे हैं। क्यों भैया, गलत बोल रहा हूँ? ये स्थिति है।
लेकिन धरती में अगर शुद्ध हवा और पानी ही नहीं रहेगा तो पानी कहाँ से मिलेगा उनको, ना हवा कहाँ से मिलेगा? कहाँ अब वो हवे शुद्ध नहीं बचेगा तो कहाँ से लाएंगे? पूरा पृथ्वी, जितना पृथ्वी है पूरा पृथ्वी का पानी गंदा हो जाएगा, पूरा हवा गंदा हो जाएगा। तो
कुछ ढूंढ लेंगे मंगल में या चंद्रयान तो चला जाए चंद्रमा में।
हाँ, अगर ऐसा बात है चंद्रयान से ले आएंगे तो हाँ हाँ तो बात ठीक है।
हाँ, वहाँ चले जाएंगे, वहाँ तो ज़मीन भी बिकने लगी है। खैर ये तंज है उन बड़े लोगों के लिए। मैं भी जानता हूँ कि अगर पेड़ और पौधे और जंगल ज़मीन नहीं रहेगी तो हवा पानी कहाँ से खरीद के लाएंगे। मुट्ठी भर आदिवासी दो साल से बैठे हैं धरने पर और कुछ ऐसा गलत नहीं मांग रहे हैं, मांग रहे हैं वही जो हर किसी के लिए, अपने लिए नहीं मांग रहे। पेड़ रहेंगे तो आपको भी हवा मिलेगी, ये सारी हवा अकेले नहीं पी जाएंगे। अगर आपको लगे कि इनके आंदोलन को वाकई समर्थन देना चाहिए, वाकई इनके मुद्दे पे दम है, तो आप भी अपनी बात इस वीडियो के माध्यम से रखें, इस वीडियो को शेयर करें। अगर आपको लगे कि Bastar Talkies में बातचीत मुद्दे की होती है तो आप Bastar Talkies को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।